हेलो नमस्कार साथियों मैं हरबीर सिंग स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने स्टेडी चैनल स्टेडी 24 ओफिसियल में अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए साथ में बैल आइकन को भी दबा दीजिए क्योंकि इस चैनल पर आपको सारी चीजे जैनुएन मिलेंगे और अगर आप टीचिंग लाइन से हैं तो ये चैनल आपके लिए काफी इंपोर्टेंट रहने वाला है तो साथियों आज किस मॉर्णिंग नियूज में मैं आपको काफी मिला आए कि फरजी वाड़ा हुआ है और इसके बारे में डिसकस होगा इसके बाद कुछ और अन्य एजुकेशनल नियूज है उन पर डिसकसन होगा तो इससे पहले कल मैंने कोस्टन दिया था कि पंजाबी को किस लिपी में लिखा जाता है जो पंजाबी भासा है उसे किस लिखा जाता है तो आंसर है गुरू मुकी और इसके बाद जो सबसे पहले 5 कमेंट्स आये थे 5 आंसर साये थे वो मैं बता देता हूँ रुक्साना खान, नितु सिंग, विरिंदर कुमार, अन्नी मलिक, डॉक्टर जे आर निगम ये सबसे पहले करेक्ट आंसर आये तो इन स चली और कितने किलो मिटर चली तो सातियों अभी गही जैसा कि आप जानते है कि परदेश की सबसे बड़ी सबसे बड़ी गरुब डी की भरती हुई थी, गरुब डी हरियाना के अंदर तो सातियों इसमें बहुत बड़ी ख़बर आ रही है कि फरजी पर्मानपत्र बनआक नौकरी ली गई है जी है साथियो दिव्यांग कोटे में मतलब पांस सो पैसट जो नव चैनित कर्मी है उनका दुबारा से मेडिकल होगा क्योंकि काफी ऐसे कर्मी पाए गए है जो मतलब दिव्यांग नहीं है लेकिन फिर भी दिव्यांग परमानपत्र बनवा कर फरजी पर कैसे हुआ अब साथियों बात ये है हम बात करते है कि करप्ट सिस्टम खत्म हो जाए लेकिन जो इक करप्शन है सबसे पहले जो इसाथि हैं जिन्होंने नौकरी लिये इन्होंने बहुत गलत किया है क्योंकि हम दिव्यांग का हक भी नहीं छोड़ रहे तो हम क्या करेंगे मुझे इतनी सर्म आती है ऐसे लोगों पे कि वो दिव्यांग लोगों का हक भी नहीं छोड़ रहे वो क्या करेंगे मतलब दिव्यांग कोटे में वो जा रहे हैं फर्जी पर्मान पत्र बनवा कर वो नौकरी पा रहे हैं और सबसे बड़ी बात ये है कि जो अधीकारी हैं जो उनको पास कर रहे हैं जो पर्मान पत्र बना रहे हैं वो लोग कैसे हैं तो साथियों ये सोचने वाली बात है और इन लोगों पे मैं कहना चाहता हूँ कड़ी से कड़ी कारवाई होनी चाहिए और इसमें साबत तोर पर लिखा गया है उनको नौकरी से तो हटा दिया ज जी हां बिल्कुल होनी चाहिए क्योंकि ये सोचने वाली बात है कि जो दिव्यांग है उनके कोटे को भी हम खा रहे हैं तो हम क्या करेंगे और बहुत गलत है और जो इनके साथ मिले हुए हैं जिन्नोंने परमानपत्र बनवाने में सहायता की है जिन्नोंने पास किया है दिव प्यांग बनाया गया है तो उनके उपर भी कानूनी कारवाई जरूर होनी चाहिए तो सातियों ये बहुत गलत है और इसके बाद एक और अपडेट है आप लोगों के लिए अगर आप हरियाना से हैं तो सरकारी स्कूलों में 11 के परिनाम है जो उनमें सुधार किया जाएगा जी हाँ सातियों इसमें सुधार क्यों किया जाएगा इसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ पिछले वर्स जो पास परसंटेज था वो 71 परसंट था लेकिन अब की बार 80 परसंट तक पहुँच गया है मतलब 80 परसंट तक पहुँच गया ये और सरकार ने दावा किया है कि बीते 8 साल में ऐसा पहली बार हुआ है तो इस पर दुबारा जो रिजल्ट है दुबारा इसमें सुधार करके डाला जाएगा क्योंकि जो परसंटेज है बहुत ज़्यादा कर दिया गया है तो अब देखते हैं क्या होता है इसके बाद साफियों कुछ और अप्डेट में आपको बताना चाहता हूँ जैसा कि आप जामते हैं कि नियू टीचिंग पोस्क दिल्ली के अंदर आने वाली है और अभी क्या है कि जो मुद्दा है वो MCD PRT से भार नहीं निकल रहा है MCD PRT पर आके रुका हुआ है जैसा आप जामते हैं लेकिन हम लोगों को उससे अलग होके प्रिपरेशन पे भी ध्यान देना पड़ेगा और आपके लिए अच्छी खबर और आने वाले इस चैनल से आपको जल्द से जल्द अच्छे से अच्छे टीचर जो मुझे मिलेंगे वो इस चैनल पर टीच करेंगे साथियों मैं आपको बता देता हूँ इस चैनल पर आपको अच्छे से अच्छे टीचर मिलेंगे जो आपको यहापर टीच करेंगे KVS, DSSB, CTAT या जो भी है तो मैं अच्छे में में जो भी जैसे इंगलिस का टीचर हो गया या साइकलोजी का टीचर हो गया, मैथ का टीचर हो गया तो टीचर से मेरी बात हो रही है तो जल्द से जल्द आपको इस चैनल पर स्टैडी देखने को मिलेगी और ऐसे नहीं हर सब्जेक्ट का अपना एक अलग टीचर होगा तो साथियों आप जुड़े रहे हमारे साथ और जो न्यू रिक्रिट्मेंट है जल्द से जल्द हम कोशिस करेंगे कि जल्द से जल्द वो वेकिंसी आए और अभी देखते हैं कि कोट के अधीन वो चीज चल रही है कोट कितना टाइम लगाता है जैसा आप जामते हैं M.C.D.P.R.T. पे उलजी हुई है जो D.S.S.B.R.T. पे उलजा हुआ इस टाइम और इसके बाद जो मुद्दा बना हुआ है M.C.D.P.R.T. बना हुआ हलाकि आप देखने हैं कि वो उलसता जा रहा मामला हम ये चाहते हैं कि जल्द से जल्द हो सॉलूशन हो जाए जो सेलेक्टिड है उनको जॉब दी जाए जो डिजर्विंग है नॉन सेलेक्टिड में उनको भी कुछ बैनिफिट दिया जाए जल्द से जल्द ये मामला सुल जाया जाए जो मेरा विचार है क्योंकि इससे new vacancies पे बहुत प्रभाव पड़ रहा है तो साथियों good bye, take care, thank you, जैहिन, one day मात्रम and like जरूर करें Thank you